नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन Bansal, vastu कंसल्टेंट। मैं हमेशा ही आप लोगों के लिए नए नए विषय पर वीडियो बनाता रहता हूँ। आप लोगों के मेरे व्हाट्सएप पर बहुत सारे मैसेज आते हैं, जिसमें बहुत सारे लोग अपने फ्लैट के बारे में जानना चाहते हैं, बहुत सारे लोग अपने घर के बारे में जानना चाहते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो अपनी दुकान के बारे में, Showroom के बारे में जानना चाहते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपनी फैक्ट्री के बारे में जानना चाहते हैं, अपनी नई फैक्ट्री लगानी है या उनकी फैक्ट्री अच्छी नहीं चल रही है तो उनकी फैक्ट्री कैसे अच्छी चले। समस्याएं एक नहीं कई होती है। मेरे पास कुछ व्यक्तियों के ऐसे भी मैसेज आते हैं जिनके प्लॉट टेपर में होते हैं, जिनकी चारों भुजाएं समान नहीं होती, यानी एक भुजा तो बहुत छोटी होती है और दूसरी भुजा बहुत बड़ी होती है। तो ऐसे में मैं आज आपको वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की जानकारी देना चाहूँगा। देखिए, जो आप मैप देख रहे हैं, इस मैप में एक भुजा बहुत छोटी है, दूसरी भुजा बहुत बड़ी है। लेफ्ट की भुजा छोटी है और राइट की भुजा बड़ी है। ऐसे में एक कॉर्नर बहुत बड़ा हो जाता है, तो ऐसे प्लॉट का चुनाव नहीं करना चाहिए। ऐसा प्लॉट चाहे नॉर्थ फेसिंग हो, चाहे ईस्ट फेसिंग हो, चाहे साउथ फेसिंग हो, चाहे वेस्ट फेसिंग हो। यदि आप अपने प्लॉट को स्ट्रेट करके, सीधा करके बना सकते हैं तो मैं कहूँगा कि आप ऐसे प्लॉट को बना सकते हैं। यदि आप ऐसे प्लॉट को सीधा करके नहीं बना सकते तो ऐसे प्लॉट में घर कभी भी नहीं बनाना चाहिए। ऐसे प्लॉट में घर बनाकर रहने वाले व्यक्ति को हमेशा ही परेशानी बनी रहती है। क्यों बनी रहती है? क्योंकि एक भुजा बहुत छोटी हो जाती है और एक भुजा बहुत बड़ी हो जाती है, जिसके कारण उस घर का जो बैलेंस है वो आउट हो जाता है। जो रिजल्ट उस व्यक्ति को मिलने चाहिए वो रिजल्ट उसको नहीं मिलते। यदि आपका प्लॉट बहुत बड़ा है, उसमें फ्रंट में भी गली लगती है और बैक साइड में भी गली लगती है और प्लॉट का साइज़ बहुत बड़ा है, तो आप उसके दो हिस्से कर सकते हैं। या प्लॉट के एक हिस्से में फ्रंट में भी गली लगती है और एक साइड में भी गली लगती है, तो भी आप ऐसे प्लॉट के दो हिस्से करके उसको सीधा करके बना सकते हैं। ऐसे ही प्लॉट के एक हिस्से में गली यहाँ लगती है और दूसरे हिस्से में गली या सड़क यहाँ लगती है, तो आप ऐसे प्लॉट के दो हिस्से करके बना सकते हैं। ऐसे में जो एरिया छोटा और बड़ा बहुत ज़्यादा हो जाता है वो हिस्से कम हो जाते हैं। तो ऐसे में जो प्लॉट के दो हिस्से करने होते हैं वो बीचों बीच दो हिस्से कर सकते हैं। मान लीजिए जो आपकी ये चौड़ाई है, ये चौड़ाई आपकी 25 फीट है, तो बैक साइड में बीच में जो दीवार खींचते हैं इसकी चौड़ाई आपकी 30 फीट या 35 फीट बनती है। तो आप ऐसे प्लॉट का चुनाव कर सकते हैं, ऐसे प्लॉट में अपने कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। एक हिस्सा आपका ये बन जाता है और दूसरा प्लॉट का हिस्सा ये बन जाता है। अब डिपेंड करता है कि इसमें ये कॉर्नर बढ़ रहा है। अब ये कॉर्नर कौन सा बढ़ रहा है, जिस प्लॉट का नॉर्थ ईस्ट का कॉर्नर ईस्ट वॉल से या नॉर्थ वॉल से बढ़ता है, ऐसा प्लॉट हमेशा ही वास्तुशास्त्र के अनुसार अच्छा माना जाता है। इसके अलावा प्लॉट का कोई भी हिस्सा बढ़ा हुआ हो तो उसके हमेशा ही नुकसान मिलते हैं, उस घर में रहने वालों को देर सवेर तकलीफ होती है। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपका प्लॉट साउथ फेसिंग है और उसमें north east corner east wall से बढ़ता है तो आप ऐसे प्लॉट का चुनाव कर सकते हैं। और ये प्लॉट आपका वेस्ट फेसिंग है, यहाँ पर वेस्ट आता है, पश्चिम दिशा आती है, बैक साइड में आपकी ईस्ट पूर्व दिशा आती है, लेफ्ट साइड में नॉर्थ और राइट साइड में आपकी साउथ डायरेक्शन आती है। तो ऐसे प्लॉट का साउथ ईस्ट का कॉर्नर बढ़ जाता है। ऐसे प्लॉट में कभी भी घर नहीं बनाना चाहिए। जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ यही हमारी दूसरे प्लॉट के अंदर भी लागू होती है। यदि ये प्लॉट आपका वेस्ट फेसिंग है, यहाँ पर सड़क लगती है, ये आपका वेस्ट है, वेस्ट की वॉल भी आपकी सही है और साउथ की वॉल भी सही है, यानी साउथ वेस्ट कॉर्नर आपका 90 डिग्री बनता है और नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर भी आपका 90 डिग्री बनता है। North east corner 90 degree minus बनता है। तो ऐसे में आपका नॉर्थ ईस्ट का कॉर्नर बढ़ जाता है, तो आप ऐसे प्लॉट का चुनाव कर सकते हैं। आपके प्लॉट के ईस्ट में गली लगती है, मान लीजिए ये ईस्ट है, पूर्व दिशा, यहाँ पर गली लगती है, सड़क लगती है, तो इसमें फ्रंट की दीवार बड़ी हो जाती है, बैक की दीवार छोटी हो जाती है, साउथ की दीवार भी छोटी हो जाती है और नॉर्थ की दीवार बड़ी हो जाती है। इसमें साउथ वेस्ट कॉर्नर 90 डिग्री हो जाता है, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर भी 90 डिग्री हो जाता है, north east corner 90 degree minus हो जाता है। तो ऐसे प्लॉट का भी आप चुनाव कर सकते हैं। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा, यदि आपके पास कोई छोटा प्लॉट है जिसमें आपके फ्रंट की चौड़ाई कम है और उससे कई गुना ज़्यादा चौड़ाई आपकी पीछे वाली दीवार की है, बैक साइड की है, तो ऐसे प्लॉट का चुनाव ना करें। यदि आप अपने प्लॉट को रेक्टेंगल करके चारों कोने 90 डिग्री करके बना सकते हैं तो आप अपने प्लॉट में घर बना सकते हैं। मैं हमेशा ही आप लोगों को वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की जानकारी देता रहता हूँ और आज मैंने जो आपको जानकारी दी है, क्योंकि मेरे पास हर रोज़ दो चार पाँच मैप इस तरीके के आ जाते हैं जिसमें एक भुजा छोटी होती है और एक भुजा बहुत ज़्यादा बड़ी होती है। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको सही लगी तो आप मेरी वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।